हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा। समस्त उत्तराखंड वालों को और भारत के समस्त शिव बंधुओं को सादर प्रणाम। बहुत ही सुंदर शुभ अवसर महाशिवरात्रि आया। आइए सब लोग मिलकर के महाकाल का स्वागत करते हैं। भवानी शंकर वंदे श्रद्धा विश्वास रूपिणौ। भगवान शंकर श्रद्धा और विश्वास के सबसे बड़े केंद्रित देवता हैं। शुभदम सुखदम शिवदम सत्यम शिवम सुंदरम की जो परिभाष्य है वो देवाधिदेव महादेव के चरणों से प्राप्त होता है। सभी बंधु बांधवों से निवेदन है, बढ़ चढ़ करके महाकाल के चरणों में जल चढ़ाएं। अपने पास के शिवालय का रंग रोगन साफ सफाई करके महाकाल के चरणों की आराधना करें। यह वर्ष आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद होने वाला है। महाशिवरात्रि पावन शुभ मुहूर्त, शुभ समय, शुभ योग, सुबह से लेकर के 24 घंटे की जो समय मुहूर्त होता है, या 18 तारीख प्रातः से लेकर के और 19 तारीख प्रातः तक शुभ मुहूर्त है। 24 घंटे तक भगवान शिव का अभिषेक, जलाभिषेक, पूजन करें। ध्यान देना है, जिन जिन व्यक्तियों के जन्मपत्री पर कालसर्प दोष है वह अवश्य शिवरात्रि के पावन पुनीत बेला में भगवान शिव के चरणों में चांदी के नाग नागिन का जुगल जोड़ा चढ़ाए, तांबे का नाग नागिन का जुगल जोड़ा दूध के साथ संकल्प बोल करके अर्पण करे तो अवश्य उसकी मनोकामना पूर्ण होती है। जिनके जीवन में बहुत ज़्यादा प्रभाव नकारात्मक ने घेर रखा है, प्रभावित कर रखा है, उनसे भी निवेदन है, देवाधिदेव महादेव के चरणों में पहुंच जाओ और कल प्रातः सुबह 7 बजे से बैठ कर के शाम 5 बजे तक ओम नमः शिवाय का पंचाक्षरी जप कर लीजिए। यह वर्ष आपके लिए लाभप्रद रहेगा। इसमें सबसे ज़्यादा महत्व होता है त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिजन्म त्रिधायुधम त्रिजन्म पाप संहारम बिल्वपत्र शिवार्पणम। भगवान शिव को बिल्वार्पण करें। बिल्वा 108 लेकर के अष्टोत्तरी करें, महाकाल प्रसन्न होंगे, आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। कई घरों में धन की स्थिरता नहीं बन रही है, घबराइए नहीं। कल 108 गोमती चक्र लें, 108 कमल गट्टा लें तथा लौंग 108 हो, काली मिर्च 108 हो। गोमती चक्र, लौंग, काली मिर्च और कमल गट्टा तथा पान का एक पत्ता, ये सब चीज़ें लेकर के भगवान शिव के चरणों में ध्यान करते हुए महाकाल को अर्पण करें। अवश्य आपके घर में सुख शांति समृद्धि की वृद्धि होगी। ध्यान देना है, जो भाई बंधु इस वर्ष नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, शिवरात्रि पर संकल्प ले लें कि हे महादेव, मेरे मनोकामना को पूर्ण करो, मैं अवश्य आपके चरणों में जल अरदास की सेवा करूंगा। जो व्यक्ति बहुत दिनों से बीमारी में जूझ रहे हैं, सिर्फ उन्हें अपने वजन के बराबर जल लेकर के कल महादेव के चरणों में अर्पण करें। उसमें थोड़ा सा गुलाल डाल दीजिए, अबीर गुलाल डाल करके जितना वजन है उतना ही लीटर जल लेकर महाकाल के चरणों में चढ़ाएं, अवश्य आपकी बीमारी दूर हो जाएगी। और भाइयों बंधुओं, ये शिवरात्रि महापावन पुनीत जो तिथि है और स्वयं सिद्ध तिथियां हैं, इन स्वयं सिद्ध तिथि में आप सब लोग आराधना भगवान शिव का करें। मुझे पता जहाँ तक है और आप लोगों को भी एहसास होगा, देवाधिदेव महादेव ऐसे देवता हैं, आपके पास कुछ न हो फिर भी आप जा कर के एक बार प्रणाम करें शिवालय में, अवश्य आपकी मनोकामना पूरी होगी। कई बार पुराणांतर में भी सुनने को मिलता है, भक्त एक शिव का चला घंटा चुराने के लिए। भगवान के मंदिर में कैसो भाव से पहुँचो, लेकिन आपका भाव अच्छा होना चाहिए, क्योंकि जाकी रही भावना जैसे सुंदर भाव के सूक्त से अगर आप महादेव के चरणों में निवेदन करते हैं, उम्मीद है, विश्वास है, आपके कार्य बनेंगे और आपका संकल्प सिद्ध होगा। पावन पुनीत शिवरात्रि माँ शिव, माँ पार्वती भगवान शिव से सुंदर सा एक संकल्प के लिए कहती हैं कि देवाधिदेव, वो बहेलिए के भी कथा आती है शिव पुराणांतर में कि बहेलिया बिलोपत्र रोज तोड़ तोड़ कर चढ़ाता था और जब चतुर्दशी तथा त्रयोदशी दोनों का मिलन हुआ, भगवान शिव प्रकट हो गए और आशीर्वाद दिए कि शिवरात्रि में जो भी व्यक्ति भगवान शिव की आराधना करेगा उसको काल स्पर्श नहीं करेगा तथा काल का व्याल उसे ग्रसित नहीं करेगा। इसलिए महादेव के चरणों में आराधना करें। पूजन करने की सरल विधियां हैं। काला तिल ले लो, चावल ले लो, बिलोपत्री तथा जो है सुपारी और पान लेकर के भगवान शिव की आराधना करें। जिन व्यक्तियों को विद्या की प्राप्ति है दूध से अभिषेक करो। पुत्र की प्राप्ति होने की इच्छा है, पुत्र प्राप्त हो जाए तो गंगा जल से आराधना कर लो। धन नहीं प्राप्त हो रहा है, धन खूब मिलने लगे तो कल गन्ने के रस से रुद्राभिषेक करो। तथा जो है शत्रु आपको परेशान कर रहे हैं तो सरसों के तेल से अभिषेक करने मात्र से आपका विधि पूर्वक भगवान शंकर जी के चरणों में निवेदन करने से समस्त सुख की प्राप्ति होगी। आपके सन्निहित बड़े बड़े मूर्धन्य विद्वान आचार्यगण होंगे शिवालयों में, मंदिरों में, उनसे भी परामर्श ले सकते हैं कि हमारे राशि के अनुसार क्या करना चाहिए। आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। राधे राधे। एक विशेष बात है, व्यापार वर्ग के बंधुओं के लिए कल के दिन महादेव के मंदिर में जाओ, सफ़ेद चावल लेना है, एक मुट्ठी साबुत चावल लेकर के कहीं से खंडित न हो और भगवान शिव के चरणों में त्र्यंबकं जजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम बोलकर अपने फाउंडेशन का नाम लेते हुए भगवान के पिंडी पर छोड़ दो और आधी परिक्रमा करके प्रणाम करो। अवश्य इस वर्ष आपका व्यवसाय बहुत अच्छा जबरदस्त धन धान्य की वृद्धि करावेगा। समाज में आपको प्रतिष्ठा चाहिए तो महादेव के चरणों में कल जलाभिषेक करो और एक बिलोपत्र उठा करके लाइए, उसे अपने भोजपत्र में लपेटकर जेब में रखो, भगवान शिव आपकी प्रतिष्ठा को बढ़ाएंगे। विदेश देश विदेश में रहने वाले मित्रों से निवेदन, बिलोपत्र का अभाव है तो चांदी का बिलोपत्र ले लो और भगवान शिव के मंदिर में जाकर शिव पिंडी पर चढ़ाओ। निवेदन है, महादेव से निवेदन करो कि हे देवाधिदेव मेरे परिवार में रिद्धि सिद्धि दो, तो अवश्य प्रदान करेंगे। स्वयं महेश श्वशुरो गिरेश सखा धनेश स्तनयो गणेश तथा विभिक्षा टनमैव शंभो स्वयं बलि बलिनाम चा परेक्षाम। भगवान शिव तो बड़े दयावान हैं, जो भी इनके शरण में आता है सबकी मनोकामना पूर्ण करते हैं। इसीलिए तो यजुर्वेद कहता है संभवाय च मयोभवाय च शंकराय च महेश्वराय च। भगवान शिव ही ऐसे हैं जिनके चरणों में निवेदन करने मात्र से समस्त सुख सुविधा प्राप्त होती है। अकाल मृत्यु में जूझने वाले व्यक्ति भी भगवान शिव के चरणों में प्रणाम करें, उन्हें दीर्घायु प्राप्त होगा, क्योंकि भगवान देवाधिदेव महादेव जब मार्कंडेय को चिरंजीवी का आशीर्वाद देंगे तो हम आप भी सेवा शुश्रूषा अच्छे भाव मन से करेंगे तो महाकाल अवश्य पूर्ण करते हैं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं सभी बंधु बांधवों को।